के वारे में यहां पर यह कंपनीं करेंगे कंपनीं के प्रोफािश कंपनीं की डीटा, कंपनी की प्रोजर लिजर्ट कंपनी की प्रोफिल लॉज स्टेटमेंट शेयर फोल्डिंग पैटरन अब दो शेयर पेचांट बिंग देखें गाज़ की वीडियो में सो गाइस विजर्ट्र करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चानलों को सस्क्राइब नहीं किया है आप स्सक्राइब कर दे इस साब को डेली अप्डेट मिल देंगे मेरे वीडियोस के चरी व्यूड स्टार्ट करते हैं यहां पर मनक्सिया स्टील कंपनी के प्रोफर बात करें यह जो कंपनी जून 7 2001 में कंपनी इंकॉर्परेट हुई थी बाइर सुरेश कुमार, सुरेश कुमार इन्होंने कंपनी है क्या स्टार्ट के थी एंड यह जो सुरेश कुमार है Mr. Suresh जो में कनी मानक्सिया स्टील करें हैं मनक्सिया स्टील कमपनी का सीछिए में के इन्पूर्ट एफेश कुमार। यह सील रहते हैं मनक्सिया जो सूर्परेमी क्या स्चेल्स काम करने पारE मानकिया का कमपनी है किसका demás पार्ट एमनक्षिंग प्स Business of Manufacturing of Value Added Secondary Steels Products So, जो भी Second Steels Products होते हैं, उनका कमपनी का है, यह manufacturing काम करती है, मनक्सिया स्टील, जैसे कि Secondary Steels Products कौन से होगी, इसी Cold Rolled Sheet, means यह जो Sheet आपको दिख रहे, इनका manufacturing काम करती है, दिन, और भी इस ते गलविनाइज, इनका manufacturing काम करती है, इनका manufacturing काम करती है, and Coated Pre-Painted Sheet, means यह जो Sheets like यह जो Sheets है, यह लेक Old Steels जो होते है, उनमें स्टील पेंट किया है, उस तरीके Sheet यह बनाती है, साथ में एक important exporting का काम करती है, प्लस इनकी जो products होते हैं, जैसे की यह products हो गया, Cold Rolled Sheets, इनकी जो Sheets से अलग अलग बिसनेस में, अलग अलग चीज़ों में use किये जाते हैं, वह अगर कुछ products की बात करेंजिते हैं, इनकी जो steel products हैं, यह जैसे की buses हो गए, आप यह automobiles हो गए, इनका क्या काम होता है steel का interior, प्लस जो भी external, जो भी design होते हैं इनका, इसमें यह steel का, उनकी अलग अलग जो भी और भी products है, जैसे की और भी products में इसलिकी यूसी की जाते, फ्शेशे के तरने की production होते हैं, ट्रमी ने यूसी इनका प्राव एंट होते हैं यह जो company एक active importer माने चाहते है जो like raw materials का export करती है like यह import करती है okay and यह export क्या करती है जो like finished products जो होता कि steel जो हिसके यह है यह finished इसके products नो okay so इनका क्या है company क्या है exporting का काम करती अलग-अलग site में exporter है कि इंडिया में भी करती प्लस आफ्रीका हो गया काम करती है वह अगर company की इंवेस्मेंट करके रखा है वही देखा कमपनी ने कहा कहा investment करके रखा है वही देखा जो मनेक्सा जो company है इसका जो part है उसमें भी इसने investment करके रखा है अगर वही देखा company ने कितना 26.70 lakh share जो है इसने like खरीदे तक share था किसमें मनेक्सा स्टील में अभी देखा जाए चारीस लाग share है जो कि देखा जाए total investment कंपनी का मनेक्सा स्टील जो कमपनी इसका total investment मनेक्सा कंपनी में कितना है 20 क्रोर का है इट मिंस का company जो बहुत भी बढ़िया है for the investment करने के कंपनी के investment segment भी देखे अगर कंपनी का profile भी देखे प्लस इंपोर्डिंग एक्सपर्ड के जब production होते कंपनी का production देखे में बहुत इच्छा कासा है कि अगर देखे इसके पीए companies में भी देखे तो बहुत सी companies आपको मिलेंगी जो अलग-अलग अपने ही में इसका भी अच्छा कासा है वैसे यह company इसका भी अच्छा कासा होता ही है definitely जिस भी company का अच्छा production होगा उसका ही growth होता है यह company का production अगर फिलाल भी देखा तो अच्छा कासा हो रहा है भले company ने इतना returns नहीं दिया है कुछ सालों में बट दीज़े company जो है profit की और जारे इन company का investment segment देखा है तो उसके basis में बहुरी company जो है for the long term के investment करने के लिए अच्छी गाजी company short term के आप इसमें investment नहीं कर सकते है okay so यह था basically company का profile next company के data के बारे बात की जाए अगर आप company का market capital देखे तो 2.30 क्रों का है because this small cap company है okay वही company के stock P 12.6 दिया हुआ है वही company के लिए डिटरों का employee 14.2% का दिया हुआ है यहां पे then वही company के बड़ देखे जाए तो 36.2 क्रों का है तो पिला रख देखा जाए company जो है थोड़ा बहुत प्रॉफिट जो है गें किया है कुछ quarter रिजल्स में कटी रिवेस्टी company अपनों देख वो भी रिडियूस किया हुआ है so आने मेरे टाइम में company चाहिए company बन सकते है company इस तरह से अपना के जो देख रिडियूस करती जाहेगी तो वही company इंडस्ट्री पी की बसके 17.3 दिया हुआ है so as compared like stock पी इंडस्ट्री पी यहां पे ज्यादा रहे जो कि मेरे हम company इंडस्ट्री पी ज्यादा ही होना चाहिए company का current price देख 35.4 पी असपास दिया भी trade हो रहा है वही company का बुख वाई कर दिया हुआ है company का वही company का credit loan के वी equity देखे means कितना profit कर रही 11.7 पसंट्री मिंस का company इतना profit नहीं करें but company जो हलका उपका profit को जो प्रॉफित होता है वो कर रहे है दीरे दीरे आने मेरे टाइम में जो आने मेरे टाइज जो जो रिजल्ट नहीं करें उसमें आपको अच्छा का रहा था को अच्छा का रहा है विए प्रॉफित भी कर रहा है कुछ वीक सब्सक्राइब देखे तो यह हमिशाल लगे टॉप पे चल रहा है देखें इनस तो नोट इन टॉप बट इसने जो थोड़ा वरा का रिटन्स अभी दे रही विए अगर आप फ्राइडे का भी प्रफॉर्मिंस देखें लास्ट फ्राइडे का सो उसने भी कुछ सम्तिंग यह पॉया प्रसंटेज वह यह अपकर आगा देखा जाए तो ओके वही कंपनी के लिएक वोकिंग की बात की जाए कि ता रोपीस करों का कंपनी का वोकिंग कैपिल दिया हो और प्लेस पर सफेकर यह पर जीर पर यह पर यह एग्वा नहीं लास्ट फू लोगर्टर जो रिजल्स भी देखें तो इसमें भी चीज़ पॉस्टिव में आता है इट मिंस क्या कंपणी की प्रोमोटर्स जो धिरे तर बढ़ते ही जाएंगे अच्छा का आपको देख मिलेगा यह चीज़ बीदे आपको नियूस करने कंपनी में अगए पर नियूस वगए पर कुछ निकल के आते हैं प्रेकि और थिख प्रोम आपको करने वाली कुछ नियूस निकल के आता है तो लोग क्या करते है उस कंपनी की शेयर ऐसे में पॉमेंटम आप जात अब जाता है जब अब जाता है लोगों को लगता है कि इस नहीं इसका अप जारा ट बाइंग करने करते हैं मौका में तो छोग उसम इसमें बाइंग सेलिंग प्रॉपर केंडर सब्सक्राइब ऑप में चीज़ा थियान में रखें कि बहले समौल का कंपनी हो अगर उसमें प्रॉपर होना चाहिए क्या है मतलब उसमें प्रपर बाइंग सेलिंग होनी चाहिए तभी आप इसमें इंवेस्मेंट कर रहे हुए वही गंपनी का हाई देखे 54 रुपीस का दिया हुए वही लोग देखे 29 सब्सक्राइब अब 35 वे फोंके इस पर स्ट्रेट हो रहा है यह मन की लाज तक में भी हो सजिस्टर इसे इसे वीकली से देखे अचा परफरमस्ट चल रहा है चलेंज पर क्रॉस कर सकता आने मने टाइमिंग यह मन के अन तक बता रहे हुए वह कंपनी के डिवेंट की बात की जाया है बिस वी सब्सक्राइब कर देखे जाया है तो वही कंपनी के डेट की बात की बात की जाया है तो वही कंपनी के अपना अपना जो डेफ्ट हर रियूस किया है प्लस कंपनी सब्सक्राइब कर Records लेका सब्सक्राइब तोन भूप्स पर रहे है तो न्यों में बात की बात करता का सब्सक्राइब होत फैसे का में यह थी कंपनी ।ैप जए कोंपनी जीन किया हुआ है यह जरी है कि अच्छा करता प्रॉफित होगा विए फिलाल इसको प्रॉफित हो रहा है यह इतना जो माइनस नहीं नग कम होगा है इतना कम आया है ओवरल यह कंपनी के प्रॉफित है जो कि इसमें पॉच्छा करती है बट वह कंपनी में अगर आप इन्वेस्मेंट करने जाने बिफोर दाट कम्पनी के लिए अगर अगर आप हो जाए तो करेंट प्रॉफित देख लीजिए प्लस कंपनी के P.E. आपको में आपको देखना ज़रूरी है जो कि देख जाए कंपनी के प्रॉच्शन से पयते पेटिंट के पर डिपेंट मेंन करता है यह सथितो इस तरह कंपनी के प्रॉदक्शन से उससाब से कंपनी के P.E. इसके दीए होई होते है कमपने के कंप्ने के बैज की था बिषे साब सधा ता रज़ा उतरखमनु बि था मत हम अज कि पर छूप पर दोग टर diya को सब्सक्रा कमटनीर आप różी है अगर आपको कुछ दिल्चस्प भी है इसमें इंवेस्मेंट करने का तो आप जाके उसमें आप जाके इंवेस्मेंट करने का जिसमें आपको लिए इंट्रेस्ट है सो यहां मुझो श्यां मेटलिक्स हो गया उशा मार्णी यह जो कंपनी है 177 में आपको मिल रहा है शेयर यह पी भी अच्छा है डिविदेंट भी अच्छा काशा प्रोवाइड करी कॉर्टर जो है रिजल्ट इदी अच्छे का से इसके आए अगर आप इसमें इंवेस्मेंट करें निजार है इस पिलाल कंपनी के जुबाद यह फार देग के यह इसमें वैस्मेंट की जेगा वही मनग्सें स्टिटल का बेर उस्ट इसमें आप इसमानस मेंगाशा क्टे सकते हो इस लाँग ओम काम्डिविवडगा प्रत्मेंट्य सबूद कराना हो की यह थी लिग कि तो यह दा कम्पनी के पी पिया कम्पीजन नेक्स्ट वही कंपनी कोटर रिजल्स की बास या लास्ट के थ्री कॉटर रिजल्स अगर आगर आप देखे सेज देखे से कंटीनिवेस नहीं के सेज बढ़ रहते बट जैसे सेप्टेंबर का आश में 133.58 करो का ही कंपनी का सेज मैंट के सेज कम हो गया एक्सपेंसे सेंगें की इतना 122 को हुआ है अब पसंदेज भी देखे 2.96 पसंद दिया हुआ है जो कि देखा जाए प्र नेट प्रम यह यहां पर देखे तो इसका सेंस में कम हुआ है डिया हुआ है पट कंपनी अगर आप ऑन पसंदेज देखे तो इसका बढ़ाए 2.96 परफिट भी देखिए तो अगर देखिए तरह कम्परफिट भी बढ़ा देखा है कि ता 3.40 करो का हुआ है अगर अगर पर काई करें, लास्वाट रिजर्ट से बड़े काई करें लास्वाट रिजर्ट ज़ेंदे कर देखिए तो फोर्ट हो रहा था को आगे जाके भी इसमें अपको रिटेंस आपको मिलेंगे अच्छा का तब कॉटटर जो है रिजल्ट आपको देशन मिलेगा है कम्पनी में ओक इस उते कम्पनी के प्रॉफिट लॉस्टेट्मेंट की बात की जाए कम्पनी यहली मिसाला न कैसे प्रॉफिट कितना रहे नि रिजल्ट होता है जो थो सेल्स एयों तो यहां पे जादा हुआ है 2020 से बीजल्ट का कम्पनी ने वापस जंक मुह रहा है यहां पर एकस्पेंस भी देखे लिए फ्रॉइट का एट पसेंट का अम्रे का ओपिन पसेंडिस लिए हुआ है नेक प्रॉफित भी देगे 30 क्रोग का हुआ है में 30 क्रोग का हुआ है अगर वही आप से कि यहां से 2011 से देखे और 22 तक का देखे सबसे जादा जो यहली बेशल पर जो प्रॉफित हुआ है वो मार्श 2022 में हुआ है इतमीज जो मैं सार्टिंग से बोर है थी कि लॉंग टम के आप इसमें इंवेस्मेंट करो जदा बटा रहेगा मेरे बोलने का मतलब यही था अगर आप लॉंग टम के इसमें इंवेस्मेंट करोगे कि आपको एकत्ठा कंपो रूटरा सबके हांग मिल सकता है आणवस आप चौर्ट टम के लिए सूच रह भो सोच रहे हो तो कॉटर्ट टम के अपको इतनी रूटर नहीं मिल सकता है लॉंग टम यह कंपनिूंच में इंवेस्मेंट करें लिए पर जो प्रमोटिंग ओल्डीं था मतलब कम था उसकी बात जो है पर प्रमोटिंग ओल्डींग तो कितना इंक्रीज वह हो गए बहुत ही जाते हैं अभी जो देखे जाये तो कितना 70.75% का promoting shareholding जो की increase हुआ है last 2018 से compare करें तो यहां पर अगर आप जाके और भी चीज़े देखे लाइक अगर आप डीपी जाके देखेंगे ना shareholding pattern screener पे तो आप दिया हुआ होते है कि 2018 से company के जो quarter जो क्या बोलते हैं जो promoter shareholding आप इंक्रीज हुआ है पर देखेंगे अगरा 0.20% होगे इसमिस का यहां पर फॉरें इंवेस्मेंट का जो कि ने ने जो इंवेस्टर्स होते हैं मार्केट में उनको कम प्राइस में इनको शेयर चाहिए रहता है जो उनका तुक्का में जाता है कि छोटे पर इंवेस्मेंट करते हो तभी आप अगर छोटे चोटे हम प्राइस में अगरा जाते हो तभी आपको एक ज्बो ने मिलते हैं जैसे कि पुरा आपको पूरा आपको data company के data को देने पड़ते हैं, quarter results आपको देच्ट को देने हम बाखी चीज़ा भी देखने पड़ते हैं, technical क्या proper job बाइंट करीच शेर में होने चीज़ ये आपको technical देखना है, and third चीज़ आप खुदका आपका दिमाग यूज करना है, यह जीज़ आपको ध्यान में रखने हैं, so यह था कंपनी के शेर वोर्डिंग पैटन, next ना पे कंपनी के फानिशल ट्रेन की बास की जाए, अगर यह था पे फानिशल ट्रेन देखे, 2019 से लेके 22 तक का, यह था कंपनी के फानिशल ट्रेंज, यह था कंपनी के मलक्षा स्पील के अगर हम इसे अपड़ाई चाहिए, 35.4 पैसा क्लोजिए, 0.85 पसंट यह अब अच्छा स्पील का अगर आप देखे आप, अगर बाइंग पुजिशन बताऊ, 35.75 के आसपास आपको बाइंग कर सकते हैं, देखा यह 35.45 के आसपास का जो है, क्या होगा है, प्लोजिंग होगा है, तो आपको 35.75 के आसपास आपको बाइंग करना है, टागेट कितना रखने 3619 रुपेस का, अची खासी का इसे का आपको सपोर्ट आपको लेना है अगर आपने एक दिन के लिए ट्रेडिंग करते हैं आपके शॉर्ट टंग करते हैं तो यह था कंपनी का शेयर प्राइस चार्ट पैटन आपके शॉर्ट आपके शॉर्ट का शॉर्ट एक शॉर्ट गारत है विडियो को लाइक शर्ट पर किजीए गासाथ में चाला हो को सब्सक्राइब करना मत बुलीगा ताइंक्यू